नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Arup है और स्वागत है आप लोगों का फिर से एक बार मेरे YouTube channel share with Arup में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं थोड़ी कड़वी बातें करने वाला हूं। हो सकता है कि कुछ लोगों को जो है मेरी बातें बुरी लग सकती है, लेकिन ये बातें करनी बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, Samuel sangma और Rosy sangma के मामले को लगभग अब 18 दिन पूरे होने को है, लेकिन फिर भी दिल्ली पुलिस द्वारा इस पर जो है अब तक कोई जो है खास इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है। जांच के नाम पे सिर्फ Samuel sangma के परिवार को पोस्टमार्टम रिपोर्ट दिया गया है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट पे भी किसी भी तरह से संतुष्टजनक बातें नहीं लिखी गई है। Samuel sangma के मामले पर इस पे कहा गया है कि नेचुरल सुसाइड का मामला है और Rosy sangma के मामले पर कहा गया है जो है ये एक नेचुरल डेथ है, ब्लीडिंग के वजह से अस्पताल में जैसे आमतौर पे लोगों की मृत्यु हो जाती है वैसे Rosy sangma की मृत्यु हो गई। यानी कि पुलिस द्वारा अब तक जो है इस पे कोई भी संतुष्टजनक जो जवाब Samuel sangma के परिवार को नहीं दिया गया है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतना सब कुछ होने के बा-, बावजूद भी सब कुछ वीडियो पे रिकॉर्ड हो गया है, सब कुछ देखा जा रहा है कि अन्याय हो रहा है, लेकिन फिर भी नॉर्थ ईस्ट के लोग चुप है ज़्यादातर। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अक्सर नॉर्थ ईस्ट के लोगों को आप देखते हैं कि जो है नस्ल भेद टिप्पणी के ऊपर खूब अपना आवाज़ उठाते हैं और कहते हैं कि मेनलैंड के लोग हम लोगों के साथ जो है भेदभाव करते हैं और हमें जो चाइनीज़ कह के बुलाते हैं, नस्ल भेद टिप्पणी करते हैं। इस पर अक्सर दुख जताते हैं नॉर्थ ईस्ट के लोग, जो कि सच्चाई मैं बता रहा हूँ। लेकिन इस वक्त जो है दो मासूम लोगों की मृत्यु हो गई है और आरोप ये लग रहा है कि हॉस्पिटल नेग्लिजेंसी की वजह से हुई है और पुलिस भी इस पर खास कोई एक्शन नहीं दिखा रही है। पत्र पर पत्र लिखे जा रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के जो है नेताओं द्वारा। तुरा के लोकसभा के सांसद अगाथा संगमा ने अमित शाह जी को पत्र लिखा, फिर उसके बाद मेघालय के गवर्नर मलिक जी ने भी पत्र लिखा अमित शाह जी को, फिर त्रिपुरा के नेता प्रद्युत माणिक्य ने भी अमित शाह जी को पत्र लिखा। उसके बाद जो है मेघालय के, मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा ने भी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, उसके बाद जो है मन, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी को भी पत्र लिखा। लेकिन अब भी इस पर जो है किसी भी तरह का जो है खास एक्शन या फिर जो है रिप्लाई देखा नहीं जा रहा है। तो क्या इतने सस्ते में लिया जा रहा है दो मासूम लोगों की ज़िंदगी को? ये एक बड़ा सवाल है और ख़ास तौर पे हम नॉर्थ ईस्ट के लोग ही इस मामले में सीरियस नहीं दिखाई दे रहे हैं, सिर्फ नागालैंड को छोड़ के। सिर्फ देखा यह जा रहा है कि नागालैंड के लोग ही इस पर ज़्यादातर जो है इंसाफ, ज़्यादातर तौर पे जो है इंसाफ मांग रहे हैं और ज़्यादातर नॉर्थ ईस्ट के जो है स्टेट है वो इस पर जो खामोश है। तो ये एक बहुत ही बड़ी भूल है हम सभी लोगों के लिए। अगर आप इस पर आवाज़ नहीं उठा रहे हैं तो आपको भविष्य में हो सकता है पछताना पड़ सकता है। सिर्फ कुछ गिने चुने यूट्यूबर ही दिखाई दे रहे हैं इस पर, इस पूरे मामले में अपनी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। जैसे कि मैं खास तौर पे एक व्यक्ति का नाम लूँगा, जैसे कि एक YouTube Channel है बॉय, जिनका जो YouTube Channel चलाते हैं हर्षित, जो कि हर्षित को ही मैं देख रहा हूं कि वो यहाँ तक कि अस्पताल पहुंच गए हैं और उसके बाद Samuel sangma की जहां मृत्यु हुई थी, जहां सुसाइड किया गया, किया, किया था जिस होटल में, ऐसा कहा जा रहा है, उस होटल में जो है उसने पहुंचकर वहाँ रिपोर्टिंग करने की कोशिश की और जो उन लोगों से बात करने की कोशिश की। लेकिन हमारे मीडिया के तरफ से, खासतौर पे नॉर्थ ईस्ट के मीडिया या फिर किसी भी तरह के जो पूरे देश के मीडिया की बात कर लीजिए, कोई इस पर जो है अपनी दिलचस्पी नहीं दिखा रही है। तो ये जो है बहुत ही एक अफसोस की बात है, आप ऐसा कह सकते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कि ये तो पुलिस का मामला है, पुलिस अपना काम कर रही है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी तभी होगी। तो दोस्तों अगर पुलिस काम अगर कर रही है, पुलिस अगर काम करती तो हम लोगों को इतना बोलने का कोई हम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ता। पुलिस कहाँ काम कर रही है आप खुद ही बताइए, पुलिस क्या कर रही है? पुलिस ने बस पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकाल के दिया और पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो कोई भी निकाल के दे देगा। बॉडी को भेज देना है, जो है लैब पे भेज देना है और डॉक्टर के पास भेजना है, डॉक्टर वहाँ जो है बॉडी के साथ चीर फाड़ करता है, उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट निकाल के दे देता है। बस पुलिस ने भी वही तो किया, ये तो कोई भी कर देता है। इससे ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन तो जब आप टीवी पे देखते हैं ना क्राइम पेट्रोल और उसके बाद सावधान इंडिया देखते हैं ना, वहाँ भी आपको जो इन्वेस्टिगेशन देख के वहाँ भी आपको सेटिस्फाइड फील होगा, क्योंकि वहाँ भी आपको लगा कि हाँ पुलिस जो है अच्छा इन्वेस्टिगेट कर रहा है। लेकिन यहाँ तो क्या है, बस पोस्टमार्टम रिपोर्ट ला के दे दिया है, लेकिन पूरी गुत्थी को सुलझाने की कोशिश नहीं की जा रही है, जबकि सब कुछ वीडियो पे साफ देखा जा रहा है। Dr._Bishnoi किस तरह की हरकत कर रहे हैं, कागज़ छुपा रहे हैं, sangma को मारने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद बस यही था कि आप लोगों को यही बताना, आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करना कि इस पूरे मामले को प्लीज़ ठंडे बस्ते में तब तक जाने मत दीजिए जब, जब तक Samuel sangma और Rosy sangma को इंसाफ नहीं मिल जाता। प्लीज़ इसको सुशांत सिंह राजपूत के मामले की तरह बनने मत दीजिए कि जांच के नाम पर सिर्फ जांच चल रही है, जांच चल रही है, जांच चल रही है। आज एक साल से ज़्यादा वक्त हो गया है सुशांत सिंह मामले में, लेकिन अब तक सीबीआई इस पर, सीबीआई इस पर जो है चार्जशीट दाखिल नहीं कर पाई कोर्ट पे। क्या इतना टाइम लगता है इन्वेस्टिगेशन होने के लिए? क्या कोई ये आतंकवादी हमला था? क्या कसाब आकर जो क्या जो है सुशांत सिंह राजपूत का उसने जान लिया था? इतना वक्त क्यों लग रहा है? ये जो है एक बड़ा सवाल है, लेकिन इन सब चीज़ों पर कोई आवाज़ नहीं उठाता है, वो अलग बात है। तो दोस्तों प्लीज़ इस पूरे मामले को आप जो है इस पर प्लीज़ अपना आवाज़ उठाते रहिए जब तक जो है ये पूरा मामला सुलझ नहीं जाता, जब तक हमें सेटिस्फाइड आंसर नहीं मिल जाता कि हाँ सुसाइड किया भी तो है, क्यों किया है, और Rosy sangma की जो मृत्यु हुई है वो कैसे हुई है, डिटेल हमें सब कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, और Dr._Bishnoi ने क्यों हमला किया, वीडियो पे जो देखा जा रहा है उस सब की जो है क्लियरिफिकेशन चाहिए हम लोगों को। Dr._Anjali किस तरह से जो है कागज़ छुपा रही थी, उसमें क्या था, सब कुछ जानने के बाद ही आप इस जो है इस, इस मामले में आप शांत होइए। मेरा आप लोगों से यही बस रिक्वेस्ट है।